Hello everyone, welcome to HVS studies. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कवर करेंगे न्यू अपॉइंटमेंट 2022 से रिलेटेड। तो जितने भी क्वेश्चंस होंगे आपके न्यू अपॉइंटमेंट के, उससे रिलेटेड जो स्टैटिक क्वेश्चंस बनते हैं, साथ ही साथ उससे रिलेटेड और जो रिवीजन के क्वेश्चंस रहेंगे उनको भी हम कवर करते हुए चलेंगे। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि हर एक क्वेश्चन बिल्कुल डिटेल में आपको कवर कराया जाएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जितने भी आगे आने वाले कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स रहेंगे उनके लिए वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगी, तो आप वीडियो को स्टार्टिंग से एंड तक देखें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। तो आपका पहला क्वेश्चन है, who has been appointed as the new chief secretary of Delhi. तो दिल्ली के नए चीफ सेक्रेटरी कौन चुने गए हैं? तो आपका आंसर हो जाएगा नरेश कुमार। नरेश कुमार को नया चीफ सेक्रेटरी चुना गया है दिल्ली यूनियन टेरिटरी और इंडिया की कैपिटल का। अगर इनकी बात करी जाए तो नरेश कुमार जो हैं इनको चीफ सेक्रेटरी बनाया गया है दिल्ली का। दिल्ली से पहले ये कहाँ पे थे चीफ सेक्रेटरी? तो ये अरुणाचल प्रदेश के चीफ सेक्रेटरी थे दिल्ली से पहले। अरुणाचल प्रदेश से इनको शिफ्ट करके अब चीफ सेक्रेटरी बनाया गया है दिल्ली का। अब यहाँ पे दिल्ली की बात करी गई है, तो अगर दिल्ली की बात करी जाए तो दिल्ली को यूनियन टेरिटरी कब बनाया गया? 1956 में। नेशनल कैपिटल टेरिटरी का दर्जा कब मिला? तो 1 फेब 1992 में। डिस्ट्रिक्ट कितनी है दिल्ली में टोटल? तो 11 डिस्ट्रिक्ट आती हैं। लेफ्टिनेंट गवर्नर रहेंगे करंट टाइम में अनिल बैजल। चीफ मिनिस्टर हैं अरविंद केजरीवाल आम आदमी पार्टी से, और डिप्टी चीफ मिनिस्टर हैं मनीष सिसोदिया आम आदमी पार्टी से। लेजिस्लेचर कैसी है यहाँ पे? यहाँ पे यूनिकैमरल लेजिस्लेचर है जिसमें 70 सीट्स आती हैं। राज्यसभा में कितनी सीट्स हैं दिल्ली की? तो 3 सीट रहेंगी। लोकसभा में 7 सीट्स आती हैं दिल्ली से। अगर यहाँ पे कुछ फेमस मॉन्यूमेंट्स या फिर फेमस प्लेसेस की बात करी जाए तो हुमायूं टॉम्ब कहाँ पे है? दिल्ली में। कुतुब मीनार लोकेटेड है, रेड फोर्ट रहेगा आपका, टॉम्ब ऑफ मोहम्मद शाह रहेगा, लोधी गार्डन रहेगा और लोटस टेम्पल रहेगा। ये सब आपके लोकेटेड है दिल्ली में, ये आपको पता होना चाहिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Who has been appointed as the new CEO of PNG India? तो PNG India के नए CEO जो चुने गए हैं उनका क्या नाम है? तो हमारा आंसर हो जाएगा L V Vaidyanathan. L V Vaidyanathan को नया CEO चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर चुना गया है PNG India का। Who is named as the next DG of military operations? तो मिलिट्री ऑपरेशंस के लिए जो नए नेक्स्ट जो डायरेक्टर जनरल चुने गए हैं उनका क्या नाम है? तो हमारा आंसर हो जाएगा मनोज कुमार काटियार। मनोज कुमार काटियार जो हैं ये आपके नए director general, next director general चुने गए हैं मिलिट्री ऑपरेशंस के लिए। जितने भी ये क्वेश्चंस हम कवर कर रहे हैं ये आपके अप्रैल में जो अपॉइंटमेंट हुई है उनकी बात हम कर रहे हैं। अब यहाँ पे आपकी मिलिट्री से रिलेटेड बात करी गई है तो हमारी जो कुछ फोर्सेज हैं, जो हमारी सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्सेज हैं, उनकी बात करते हैं, उनकी इस्टेब्लिशमेंट की, जो कि एग्जाम्स में अक्सर देखने को मिलती हैं।
असम राइफल्स जो है ये इंडिया की सबसे पुरानी फोर्स रहेगी जो कि स्टैब्लिश हुई थी 1835 में। अगर बीएसएफ की बात करी जाए, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स की, ये 1965 में स्टैब्लिश की गई थी। Central industrial security force CISF को 1990, 1969 में स्टैब्लिश किया गया था। सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स जिसको कि सीआरपीएफ भी बोला जाता है, इसको 1939 में स्टैब्लिश किया गया। Indo Tibetan border police ITBP को स्टैब्लिश किया गया 1962 में, जब हमारा इंडिया और चाइना का जो विवाद हुआ था, जो वॉर हुआ था, उसके बाद। फिर नेशनल सिक्योरिटी गार्ड्स की बात करी जाती है एनएसजी, तो नेशनल सिक्योरिटी गार्ड्स को स्टैब्लिश किया गया 1984 में। सशस्त्र सीमा बल एसएसबी को स्टैब्लिश किया गया 1963 में। तो ये कुछ ईयर्स हैं हमारे सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्सेस के। Who has been appointed as the MD and CEO of Digital Insurance? तो डिजिटल इंश्योरेंस के एमडी और सीईओ कौन चुने गए हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा जसलीन कोहली। जसलीन कोहली को अभी हाल ही में मैनेजिंग डायरेक्टर और चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर चुना गया है डिजिटल इंश्योरेंस का। तो इनका नाम जो रहेगा इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान रखना है। Who is named as the country head of Wipro India? तो विप्रो के इंडिया की जो कंट्री हेड चुने गए हैं उनका क्या नाम है? तो हमारा आंसर हो जाएगा सत्य ईश्वरन। सत्य ईश्वरन को इंडिया का विप्रो का हेड चुना गया है, कंट्री हेड बनाया गया है। अब यहाँ पे विप्रो जो है एक इंडियन एमएनसी ही रहेगी, एक इंडियन कंपनी है। विप्रो की अगर बात करी जाए तो विप्रो से रिलेटेड देख लेते हैं। विप्रो को फाउंड कब किया गया? तो 29 दिसंबर 1945 में विप्रो को फाउंड किया गया था। मतलब आज़ादी 1970, 1947 से पहले की ही फाउंडेशन है आपकी विप्रो की। विप्रो को, विप्रो के फाउंडर कौन है? तो मोहम्मद हसन प्रेमजी। मोहम्मद हसन प्रेमजी जो है ये आपके फाउंडर हैं विप्रो के। विप्रो का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो बेंगलुरु कर्नाटका में आपका हेडक्वार्टर है विप्रो का। एग्जीक्यूटिव चेयरमैन कौन है? तो ऋषद प्रेमजी एग्जीक्यूटिव चेयरमैन है। सीईओ और एमडी इंपॉर्टेंट रहते हैं, एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। तो थेरी डेलापोर्टे, थेरी डेलापोर्टे आपके सीईओ और एमडी हैं विप्रो के। अब अगले क्वेश्चन पे बढ़ने से पहले हम आपको बताना चाहते हैं STATIC GK की एक टॉपिक वाइज ई बुक हमारे द्वारा लॉन्च करी गई है, जो कि सिर्फ आपको सिक्सटी नाइन रुपीज़ में प्रोवाइड कराई जा रही है, जिसमें कि ये 14 से 15 टॉपिक्स कवर किए गए हैं जिनसे एग्जाम्स में डायरेक्ट क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो इसको बाय करने के लिए तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप डिस्क्रिप्शन में जाके इसको बाय कर सकते हैं। अगर डाउनलोडिंग में कुछ इशू आता है तो ये हमारी जीमेल आईडी है, आप इस पर डायरेक्टली मेल कर सकते हैं। India Pulses and Grains Association named who as their chairman? तो इंडियन पल्सेस और ग्रेन एसोसिएशन के चेयरमैन कौन चुने गए? तो हमारा आंसर हो जाएगा बिमल कोठारी। बिमल कोठारी को नया चेयरमैन बनाया गया है India Pulses and Grains Association का।
Who among is named as the next chief of Indian army staff? Most important question आपके एग्जाम्स के लिए, जो नए चीफ चुने गए हैं आपके इंडियन आर्मी स्टाफ के, उनका क्या नाम है? तो हमारा आंसर हो जाएगा मनोज पांडे। मनोज पांडे को नया नेक्स्ट आपका चीफ चुना गया है इंडियन आर्मी स्टाफ का। अब यहाँ पे हमारा आर्मी स्टाफ हो गया, हमारी फोर्सेस से रिलेटेड बात करी गई है, तो इनके जो करंट टाइम में हेड्स हैं उनकी हम बात करते हैं। तो चीफ जो है आर्मी स्टाफ के, ये मनोज पांडे को चुना गया है। नेवल स्टाफ के चीफ अगर आपसे पूछे जाए तो आर हरि कुमार हैं। इंटेलिजेंस ब्यूरो के हेड कौन है? अरविंद कुमार। चीफ पूछा जाए अगर आपसे raw research and analysis wing के तो समंत गोयल रहेंगे। अगर डायरेक्टर जनरल पूछा जाए सीबीआई का तो सुबोध कुमार जायसवाल रहेंगे। डायरेक्टर जनरल कौन है बीएसएफ के तो पंकज कुमार सिंह रहेंगे। डायरेक्टर जनरल कौन है सीआरपीएफ के तो ये हैं Kuldeep Singh. Director general CISF के कौन है तो शील वर्धन सिंह सीआईएसएफ के डायरेक्टर जनरल हैं। डायरेक्टर जनरल कौन है आईटीबीपी के तो संजय अरोड़ा रहेंगे। इनके पास एडिशनल चार्ज भी है, ये डायरेक्टर जनरल भी हैं एसएसबी के। तो संजय अरोड़ा दोनों पोस्ट को संभालते हैं, आईटीबीपी के भी और एसएसबी के भी, दोनों के डायरेक्टर जनरल हैं। एनडीआरएफ की अगर बात करी जाए तो इसके डायरेक्टर जनरल हैं Atul Karwal. Who is named as Air India Asset Holding CMD? तो एयर इंडिया एसेट होल्डिंग के सीएमडी कौन चुने हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा विक्रम देव दत्त। विक्रम देव दत्त को नया सीएमडी चुना गया है एयर इंडिया एसेट होल्डिंग का। Who is reappointed as the chief of National Commission for Minorities? Most important question exams के लिए, किसको दोबारा रीअपॉइंट किया गया है नेशनल कमीशन फॉर माइनॉरिटीज का? तो हमारा आंसर हो जाएगा इकबाल सिंह लालपुरा। इकबाल सिंह लालपुरा को दोबारा दोबारा अपॉइंट कर लिया गया है chief national commission for minorities का। अगर अब आपसे यहाँ पे ये क्वेश्चन पूछा जाए कि बाकी जो कमिटीज हैं आपकी उनके हेड कौन है, तो वो भी आपको ध्यान रखने हैं। जैसे कि बात करते हैं तो नेशनल कमीशन फॉर माइनॉरिटीज के कौन है, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा सरदार इकबाल सिंह लालपुरा। अगर आपसे पूछा जाए कि नेशनल कमीशन जो है शेड्यूल कास्ट के लिए, एससीज के लिए, उसके हेड कौन है, तो उसके आपके हो जाएंगे विजय संपला। नेशनल कमीशन जो है महिलाओं के लिए, वुमेन्स के लिए जो है उसकी रेखा शर्मा है, इनका भी जो टेन्योर है उसको तीन साल के लिए अभी हाल ही में एक्सटेंड किया गया था। फिर नेशनल कमीशन जो है शेड्यूल्ड ट्राइब्स के लिए, एसटी, एसटी के लिए, उनका जो हेड रहेंगे, उनके जो हेड हैं वो आपके हर्ष चौहान। फिर सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर कौन है, तो आपका आंसर है Suresh N Patel. Atomic energy जो कमीशन है उसके हेड कौन है, तो के एन व्यास। फिर national human rights commission most important रहता है एग्जाम्स के लिए, तो अरुण कुमार मिश्रा आपके चेयरमैन रहेंगे, हेड रहेंगे, चीफ रहेंगे नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन के।
Who is named India's G twenty chief coordinator? तो इंडिया के जी ट्वेंटी चीफ कोऑर्डिनेटर कौन चुने गए हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा हर्षवर्धन श्रृंगला। हर्षवर्धन श्रृंगला इससे पहले क्या थे? तो ये इससे पहले फॉरेन सेक्रेटरी थे इंडिया के, जिनका कार्यकाल जो है वो खत्म हो गया है। अब इनको नया पद दिया गया है, इनको जी ट्वेंटी चीफ कोऑर्डिनेटर चुना गया है। अगर इससे रिलेटेड बात करी जाए, क्योंकि ये पहले फॉरेन सेक्रेटरी रह चुके हैं, अगर सेक्रेटरी से रिलेटेड बात करी जाए हमारी, तो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर एनएसए कौन है? अजीत डोभाल। कैबिनेट सेक्रेटरी कौन है हमारे करंट टाइम में? राजीव गौबा। प्रिंसिपल सेक्रेटरी जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के, वो है प्रमोद कुमार मिश्रा। होम सेक्रेटरी कौन है? अब होम सेक्रेटरी होम मिनिस्ट्री के अंदर आते हैं, finance secretary finance finance ministry के अंदर आते हैं। इस तरीके से जो मिनिस्टर्स होते हैं उनके नीचे उनके नीचे जो बाकी जो काम संभाला जाता है वो इन सेक्रेटरीज के द्वारा ही संभाला जाता है। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट रहते हैं एग्जाम्स के लिए, इनसे रिलेटेड क्वेश्चंस पूछा जाता है क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा चर्चित भी रहते हैं। होम सेक्रेटरी कौन है? तो अजय कुमार भल्ला रहेंगे। फाइनेंस सेक्रेटरी कौन है? तो टीवी सोमनाथन है। डिफेंस सेक्रेटरी कौन है? तो अजय कुमार रहेंगे। फॉरेन सेक्रेटरी कौन थे? तो हर्षवर्धन श्रृंगला अभी तक हमारे फॉरेन सेक्रेटरी थे। अब इनको दूसरा पद जो हमारा क्वेश्चन है जी ट्वेंटी चीफ कोऑर्डिनेटर बना दिया गया है। जो अब नए हमारे फॉरेन सेक्रेटरी हैं वो भी हम डिस्कस करेंगे आगे, उनका क्वेश्चन भी आपको प्रोवाइड कराया गया है। अगर आपसे लॉ सेक्रेटरी पूछा जाए तो अनूप कुमार मेंडिरटा जो है इनको लॉ सेक्रेटरी चुना गया है, ये लॉ सेक्रेटरी रहेंगे। सॉलिसिटर जनरल कौन है करंट टाइम में? तो तुषार मेहता रहेंगे। चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर कौन है इंडिया के? तो ये एक नई अपॉइंटमेंट है इसलिए इंपॉर्टेंट है, वी अनंत नागेश्वरन। वी अनंत नागेश्वरन आपके चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर हैं। Who is appointed as the new chairman of UPSC? तो यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन के नए चेयरमैन कौन चुने गए? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, हमारा आंसर हो जाएगा मनोज सोनी। मनोज सोनी को आपका नया चेयरमैन चुना गया है यूपीएससी का, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन का। ये आपको नाम जरूर ध्यान रखना है, एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। अब अगर यहाँ पे और ऑर्गेनाइजेशंस के हेड की बात करी जाए, Indian Organizations की, तो लाइफ इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन एलआईसी जो है उसके हेड कौन है, चेयरमैन कौन है? तो आपका आंसर होगा एम आर कुमार। नीति आयोग के हेड कौन होते हैं, चेयरमैन कौन होते हैं? तो प्रधानमंत्री चेयरमैन होते हैं नीति आयोग के। तो अभी नरेंद्र मोदी करंट टाइम में नीति आयोग के हेड हैं। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की बात करी जाए तो इसके हेड हैं शक्तिकांत दास। इसरो के हेड कौन है, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के, तो एस सोमनाथ। डीआरडीओ की बात करी जाए, डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन के हेड हैं G Satish Reddy. Steel authority of India की अगर बात करी जाए, जिसको कि सेल के नाम से भी जाना जाता है, तो सोमा मोंडल इसकी करंट टाइम में हेड हैं।
चीफ इलेक्शन कमिश्नर कौन है इंडिया के? तो ये है सुशील चंद्र। नाबार्ड के अगर हेड की बात करी जाए तो जी आर चिंताला रहेंगे हेड। सिडबी की अगर बात करी जाए तो शिव सुब्रमण्यम रामना, तो small industrial development bank of India के हेड है शिव सुब्रमण्यम रामना। सेबी की अगर बात करी जाए securities exchange board of India की, तो ये एक नई अपॉइंटमेंट है, इंपॉर्टेंट रहेगा, माधवी पुरी बुच, एग्जाम में जरूर देखने को आपको मिलेगा। अगर ट्रे की बात करी जाए telecom regulatory authority of India, तो इसके हेड हैं PD Baghel. Who is reappointed by RBI as the MD and CEO of DCB Bank? तो डीसीबी बैंक के एमडी और सीईओ आरबीआई के द्वारा किसको रीअपॉइंट किया गया है? तो पहले भी यही थे, इन, इनको दोबारा रीअपॉइंट कर लिया गया। तो इनका नाम क्या है? तो हमारा आंसर हो जाएगा मुरली नटराजन। मुरली नटराजन को दोबारा रीअपॉइंट किया गया है आरबीआई के द्वारा एमडी और सीईओ के पद पे डीसीबी बैंक का। Who is appointed as the new foreign secretary of India? तो अभी हमने पीछे डिस्कस किया कि जो हर्षवर्धन श्रृंगला थे उनका कार्यकाल खत्म हो गया है, उनकी जगह नए फॉरेन सेक्रेटरी कौन चुने गए हैं? तो आपका आंसर क्या होगा? आपका आंसर हो जाएगा विनय मोहन क्वात्रा। विनय मोहन क्वात्रा जो है ये आपके नए फॉरेन सेक्रेटरी चुने गए हैं इंडिया के। Most important question. Who has been appointed as the brand ambassador of Pharm Easy? तो इसका एक ऐड काफ़ी ज़्यादा देखा होगा आपने, काफ़ी ज़्यादा ऐड जो है वो इसका चल रहा है फार्म इजी का। तो उसमें जो ब्रांड एम्बेसडर आपको दिख रहे हैं वो कौन है? तो आपका आंसर हो जाएगा आमिर खान। आमिर खान को ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है फार्म इजी का। Who is named as managing director of Delhi Metro Rail Corporation? तो दिल्ली मेट्रो रेल कॉरपोरेशन के नए मैनेजिंग डायरेक्टर कौन चुने गए? तो हमारा आंसर हो जाएगा विकास कुमार। विकास कुमार को मैनेजिंग डायरेक्टर बनाया गया है दिल्ली मेट्रो रेल कॉरपोरेशन का। Who is named as the chairman of National Accreditation Board for Hospitals and Health Care Providers? तो एनएबीएच के चेयरमैन कौन चुने गए? तो हमारा आंसर हो जाएगा महेश वर्मा। महेश वर्मा को एनएबीएच जो ये आपकी ऑर्गेनाइजेशन रहेगी एक टाइप की, इसके चेयरमैन चुना गया है। Who takes charge as the director general of Geological Survey of India? ये भी क्वेश्चन एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। कौन डायरेक्टर जनरल चुने गए हैं आपके जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के? तो हमारा आंसर हो जाएगा doctor S Raju. Doctor S Raju director general हैं जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के। Who has been reappointed as the chairman of Payments Council of India? तो पेमेंट्स काउंसिल ऑफ इंडिया के दोबारा से चेयरमैन कौन चुने गए? तो हमारा आंसर हो जाएगा विश्वास पटेल। विश्वास पटेल को दोबारा चेयरमैन चुना गया है पेमेंट्स काउंसिल ऑफ इंडिया का। Who is appointed as the director of Forest Research Institute? तो F R I Forest Research Institute जो है उसका डायरेक्टर किसको चुना गया? तो हमारा आंसर हो जाएगा रानू सिंह। रानू सिंह रहेंगी जिनको कि डायरेक्टर चुना गया है आपका फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट का।
Who has been re-elected as the president of Badminton Association of India BAI? तो बैडमिंटन एसोसिएशन ऑफ इंडिया के प्रेसिडेंट दोबारा कौन चुने गए? तो हमारा आंसर हो जाएगा हिमंत बिश्व शर्मा। हिमंत बिश्व शर्मा आपके प्रेसिडेंट चुने गए हैं बैडमिंटन एसोसिएशन ऑफ इंडिया के। हिमंत बिश्व शर्मा क्या हैं, ये आपको कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताना है कि हिमंत बिश्व शर्मा जो हैं ये और क्या हैं और कौन से पद को ये संभालते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Who has been appointed as the chairman of Infrastructure Leasing and Financial Services? तो infrastructure leasing and financial services के चेयरमैन कौन चुने गए? तो हमारा आंसर हो जाएगा C S Rajan. C S Rajan जो है ये मैनेजिंग डायरेक्टर थे infrastructure leasing and financial services के। अब इन्होंने मैनेजिंग डायरेक्टर तो ये करंट टाइम में हैं, उसके साथ साथ ये चेयरमैन भी बन चुके हैं क्योंकि जो इसके चेयरमैन थे उदय कोटक, उनके द्वारा रिजाइन करा जा चुका है। तो छह महीने के टाइम पीरियड के लिए सी एस राजन को चेयरमैन बनाया गया है। Who has, who has been named as the new chairman of Broadcast Audience Research Council of India? तो Broadcast Audience Research Council of India के चेयरमैन कौन बने? तो हमारा आंसर हो जाएगा शशि सिन्हा। शशि सिन्हा को चेयरमैन बनाया गया है Broadcast Audience Research Council India का। Who is named as the next Director General of International Labour Organization? Most important question exams के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसमें आपका आंसर हो जाएगा गिलबर्ट होंगबो। गिलबर्ट होंगबो को नया director general, next director general चुना गया है इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन को। काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन की बात करी जाए तो इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे लोकेटेड है? तो जिनेवा स्विट्जरलैंड में हेडक्वार्टर है आईएलओ का। ये स्टैब्लिश कब हुआ था? तो ग्यारह अप्रैल, ग्यारह अप्रैल 1919 को स्टैब्लिश हुआ था आपका इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, जिसका हेड कौन है करंट टाइम में? तो गाय राइडर आपके हेड रहेंगे। Who is appointed as adviser in defence ministry? तो डिफेंस मिनिस्ट्री के एडवाइजर कौन चुने गए हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा विनोद जी खंडारे। विनोद जी खंडारे जो हैं ये करंट टाइम में नए आपके एडवाइजर चुने गए हैं डिफेंस मिनिस्ट्री के लिए। NATO extended Jens Stoltenberg term for how many years? तो नाटो काफी ज्यादा चर्चा चर्चित में चल रहा है अभी रशिया यूक्रेन वॉर की वजह से। तो इसकी फुल फॉर्म रहेगी आपकी नॉर्थ अटलांटिक ट्रिटी ऑर्गेनाइजेशन। तो इसके जो करंट टाइम में हेड हैं जेंस स्टोल्टनबर्ग, इनका जो कार्यकाल है, इनका जो टाइम पीरियड है उसको बढ़ा दिया गया है। तो उसको कितने साल के लिए बढ़ाया गया है, ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है। तो आपका आंसर हो जाएगा एक। तो एक साल के लिए, वन ईयर के लिए टाइम पीरियड जो है वो बढ़ा दिया गया है जेंस स्टोल्टनबर्ग का नाटो के चीफ के रूप में। अब अगर नाटो की बात करी जाए तो इसकी फुल फॉर्म है नॉर्थ अटलांटिक ट्रिटी ऑर्गेनाइजेशन, जिसका हेडक्वार्टर है ब्रुसेल्स बेल्जियम। एग्जाम में काफी पूछा जाता है। ये स्टैब्लिश हुआ था आपका 4 अप्रैल 1945 को। हेड आपको पता ही चल गया जेंस स्टोल्टनबर्ग जो है ये इसके करंट टाइम में हेड है।
Who among is named as MD and CEO of Maruti Suzuki? Maruti Suzuki जो कंपनी है जिसका काफ़ी बड़ा नाम है इंडिया में कार मैन्युफैक्चरिंग में, तो इसके एमडी और सीईओ कौन चुने गए हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा हिसाशी तकुची। हिसाशी तकुची को नया एमडी और सीईओ चुना गया है आपका मारुति सुजुकी कंपनी का। Who has been named as interim MD and CEO of CSB Bank? तो सीएसबी बैंक के इंटरिम एमडी और सीईओ कौन चुने गए? तो हमारा आंसर हो जाएगा प्रलय मंडल। प्रलय मंडल जो है इनको इंटरिम एमडी और सीईओ चुना गया है सीएसबी बैंक का। Indian economist who is named as member of UN's advisory board. तो यूनाइटेड नेशन का जो एडवाइजरी बोर्ड है उसमें कौन इंडियन इकोनॉमिस्ट है जिनको अभी हाल ही में मेंबर के रूप में शामिल किया गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है, तो हमारा आंसर हो जाएगा जयति घोष। जयति घोष रहेंगे जिनको कि अभी हाल ही में एक इंडियन इकोनॉमिस्ट है जिनको हाल ही में मेंबर बनाया गया है यूनाइटेड नेशंस की एडवाइजरी बोर्ड का। Jay Shah term extended by how many years as a president of Asian Cricket Council? तो जय शाह कौन है? तो ये अमित शाह जो हमारे होम मिनिस्टर हैं उनके बेटे रहेंगे। इनका कार्यकाल बढ़ा दिया गया है प्रेसिडेंट के रूप में एशियन क्रिकेट काउंसिल का। तो कितने साल के लिए इनका जो कार्यकाल है, जो इनका टाइम पीरियड है, जो इनका टेन्योर है, उसको एक्सटेंड किया गया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा वन। तो एक साल के लिए इनका जो टर्म पीरियड है, टाइम पीरियड है, उसको एक्सटेंड कर दिया गया है। Who among is named as the chairperson of चार चार धाम प्रोजेक्ट कमेटी? तो चार धाम प्रोजेक्ट कमेटी के चेयरमैन कौन चुने गए हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा ए के सीकरी। ए के सीकरी को चेयरमैन चुना गया है, चेयरपर्सन चुना गया है चार धाम प्रोजेक्ट कमेटी के लिए। Who is reappointed as MD and CEO of TCS for five years? तो पांच साल के लिए दोबारा सीईओ और एमडी के पद पे किसको चुना गया है? टीसीएस के लिए। टीसीएस अपने आप में काफी बड़ी IT company है इंडिया की। टाटा का एक पार्ट रहेगा, टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज पूरी फुल फॉर्म रहेगी। तो पांच साल के लिए किसको अपॉइंट किया गया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा राजेश गोपीनाथन। राजेश गोपीनाथन को एमडी और सीईओ चुना गया है आगे पांच साल के लिए टीसीएस कंपनी का। Who among is named as the brand ambassador of My Eleven Circle? तो माई इलेवन सर्किल जो एक आपकी एप्लीकेशन है जो कि क्रिकेट से रिलेटेड, जो क्रिकेट से रिलेटेड आप टूर्नामेंट्स खेलते हैं उससे रिलेटेड ये एक आपकी एप्लीकेशन रहेगी। इसके ब्रांड एम्बेसडर कौन चुने गए? तो हमारा आंसर हो जाएगा बोथ ए एंड बी। तो शुभमन गिल और ऋतुराज गायकवाड़, ऋतुराज गायकवाड़ और शुभमन गिल, इन दोनों को आपका अभी हाल ही में ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है माई इलेवन सर्किल का। अब आप लोग ये कहेंगे कि और भी इलेवन सर्कल के जो है माई इलेवन सर्कल के ब्रांड एम्बेसडर्स हैं, तो काफ़ी सारे क्रिकेटर्स हैं जिनको कि माई इलेवन सर्कल ने ब्रांड एम्बेसडर बना रखा है, जिसमें कि अभी हाल ही में जो चुने गए हैं हम उनकी बात कर रहे हैं, तो इन दोनों को अभी हाल ही में बनाया गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
Who among is named as chairman of Air India? ये क्वेश्चन भी काफी ज्यादा चर्चित रहा था, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एयर इंडिया के चेयरमैन कौन चुने गए? तो हमारा आंसर हो जाएगा एन चंद्रशेखरन। एन चंद्रशेखरन को चेयरमैन बनाया गया है एयर इंडिया का। Who is named as the chairman and MD of Oil India Limited? तो ऑयल इंडिया लिमिटेड के चेयरमैन और एमडी कौन चुने गए हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा रंजीत रथ। रंजीत रथ को चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर बनाया गया है ऑयल इंडिया लिमिटेड का। Who is appointed as chairman of National Financial Reporting Authority NFRA? तो नेशनल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग अथॉरिटी जो है इसके अभी हाल ही में चेयरमैन कौन चुने गए? तो हमारा आंसर हो जाएगा अजय भूषण पांडे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अजय भूषण पांडे को एनएफआरए का चेयरमैन बनाया गया है। Who is named as the chairman of Insurance Regulatory and Development Authority of India, जिसको कि हम आईआरडीआई के नाम से जानते हैं, तो आईआरडीआई के चेयरमैन कौन चुने गए? तो हमारा आंसर हो जाएगा देवशीष पांडा। देवशीष पांडे को नया आपका चेयरमैन चुना गया है Insurance Regulatory and Development Authority of India का। Who is named as president of the Financial Action Task Force? Financial Action Task Force के प्रेसिडेंट कौन चुने गए हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा टी राजा कुमार। टी राजा कुमार को प्रेसिडेंट बनाया गया है आपका financial financial action task force का। Who is named as the brand ambassador of Bharti AXA Life Insurance? तो ब्रांड एम्बेसडर की जो हमने कल सेपरेट वीडियो अपलोड करी थी उसमें सारे क्वेश्चंस आपके डिस्कस करे जा चुके हैं। तो भारती एक्सा लाइफ इंश्योरेंस के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा विद्या बालन। विद्या बालन एक इंडियन एक्ट्रेस हैं, इनको जो एक ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है भारती एक्सा लाइफ इंश्योरेंस का। Who is named as the CEO of Jet Airways? तो जेट एयरवेज के सीईओ कौन चुने गए हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा संजीव कुमार। संजीव कुमार को सीईओ बना दिया गया है जेट एयरवेज का। Who is named as the new MD and CEO of LIC Mutual Fund? LIC Mutual Fund के एमडी और सीईओ कौन चुने गए हैं? नए एमडी और सीईओ बने हैं तो इनका क्या नाम है? तो हमारा आंसर हो जाएगा टी एस रामाकृष्णन। टी एस रामाकृष्णन को नया एमडी और सीईओ बनाया गया है एलआईसी म्यूचुअल फंड्स का। तो ये भी क्वेश्चन एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों ये था हमारी वीडियो का आखिरी क्वेश्चन। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करें। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। इसी तरीके की वीडियोस आपको सेपरेट वीडियोस हर टॉपिक से रिलेटेड प्रोवाइड कराई जाएंगी हमारे चैनल पे, तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। साथ ही हमारी EBOOK'S हैं जो कि आपके एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, उनका सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप डिस्क्रिप्शन में जाके EBOOK'S को चेकआउट कर सकते हैं, एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सिलेक्टेड क्वेश्चंस हमारी टीम के द्वारा तैयार करे जाते हैं उनकी EBOOK'S- आपको प्रोवाइड कराई जाती है। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, आप उसमें जाके उसको बाय कर सकते हैं। अगर डाउनलोडिंग में कुछ इशू आता है तो हमारी जीमेल आईडी है HVS Studies ऑफिशियल, आप उस पर डायरेक्टली मेल कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।